हेलो एब्रीवन वेलकम टू ग्यान आले आईए आज बात करते हैं जो पेंडिंग डॉक्युमेंट्स की लिस्ट निकाली है ये मारस ने फिर से नेस्ट अथॉर्टीज ने फिर से ये मारस के वेबसाइट पे जो अवेलिबल है अथाइस कैंडिडेट्स के लिए उनके नोटिस निकला है जिसमें की 28 कैंडिडेट्स के रोल लंबर मेंशन है उस रोल लंबर के साथ-साथ उनका जो डॉक्युमेंट है जिसके की वेरिफिकेशन अभी होने है जिसके कारण की अभी डॉक्युमेंट्स जो पेंडिंग डॉक्युमेंट्स है जिसके कारण की उनका document verification रुकावा है उसके context में जो की है 28 candidates की risk निकाल दी गई है उनके role number के साथ सा जो किये specific document जो nest authorities को चाहिए उन candidate से वो जो किये वहाँ लिख दिया गया है देखिए OBC और EWS को लेके मैं बार-बार आपको बता रही हूँ कि जो आपका certificate है वो 1-4-2023 एक April 2023 के बात का बनावा होना चाहिए और EWS के context में ये 2023-24 financial year के लिए होना चाहिए तो ये आपको ध्यान में रखते हुए ही जमा करना है अपना जो आप submit करोगे certificate चाहे वो OBC का है चाहे फिर वो EWS का है वो आपको ये ध्यान में रखते हुए करना है इसके सिवा बहुत सारे लोगों को सारे की सारे documents submit करने के लिए कहा गया है तो कुछ candidates को जो की है graduation and PG की degree submit करने के लिए कहा गया है जिनका की document verification अभी pending चल रहा है इन specific documents के कारण तो ये 28 candidates का list है जो roll numbers है महाँ पर mentioned है अब देखिए आपको जो की है ये जो documents भेजने है ये कैसे भेजने है आपको ये email करना है जो specific email id दिया हुआ है nest द्वारा आपको उसी email id पर जो की है email करना है आपको CC में किसी को अटाच नहीं करना मतलब आपको किसी को मार्क नहीं करना है आपको सिर्फ उस specific email id पर email करना है self-attested copies होने चाहिए साफ साफ printed होने चाहिए self-attested यानि साफ साफ अक्षर में चाह रहे है कि वो जो की है आपकी जॉइनिंग दे दे school allotment करने के बार अब क्या हो रहा है जो भी essential documents है जो भी मतलब documents document की requirement है in context of your joining तो वो तो उन्हें specifically चाहिए होगा न वो तो confirm करने के लिए वो आपसे मांगेंगे ही मांगेंगे और जब तक वो नहीं हो पाएगा तब तक आपकी जॉइनिंग रुकी रहेगी जितना डीले होगा यह document verification के process में हर बार देखिए हर रोज रुकी है यह list निकल रहे है आज 15 तारह के और आज फिर यह list निकली है इसलिए आप लोग डीले ना करें अपने ही जॉइनिंग के process को जल्दी से जल्दी document verification में जिस तरह से वो मांग रहे है बिल्कुल उसी तरह से legible copies अपने self attested मतलब self attestation के साथ जो की है जो specific ID है उस पर बिना किसी को mark किये हुए आप 18-5-18 में से पहले भेज दो ताकि आपके पार्ट पे जो की है आपका work done रहेगा और नेस जो की है जिस तरह से smoothly काम कर रही है वो जल्दी से जल्दी जो की है school allotment करके आपको joining दे पाएगी आप भी positive रहो और जो steps आप लो वो भी positive रखो ताकि किसी भी प्रक्रिया में आपके पार्ट से at least कोई delay ना होए for further such updates please stay tuned to Gyanale and do like share and subscribe our channel thank you